नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक होंगे। तो राजस्थान बोर्ड की ओर से साथियों कक्षा आठवीं के लिए संपूर्ण मॉडल पेपर है 2024 के वो जारी कर दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। और ये पेपर आपको पीडीएफ की फॉर्म में हमारी ऐप पे मिल जाएंगे। तो जिन्होंने ऐप डाउनलोड कर ली है और जो ऐप को चला रहे हैं वो इनको आराम से डाउनलोड कर सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में हम पूरा गणित का पेपर है वो देखने वाले हैं सॉल्यूशन के साथ कि इस बार दो हज़ार चौबीस के लिए जो बोर्ड पेपर है वो किस प्रकार का रहने वाला है। सारे प्रश्न आपको अच्छे से करा दिए जाएंगे। आपसे रिक्वेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना ताकि सभी को इन्फॉर्म हो जाए कि पेपर है वो आ चुके हैं और इन्हीं में से आपके पेपर है वो बनने वाले हैं। यहाँ पे देखिए एक से लेके आठ तक आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न है वो पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन आपको पूछा गया है दो बटा सात। यहाँ पे पूछा गया है दो बटा सात गुणा जीरो आपको पूछा गया है, इसका मान क्या होगा? तो साथियों जीरो को अगर किसी भी संख्या से गुणा करते हैं तो उसका मान हमेशा जीरो ही आता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर है बी, वो आपका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे है अगला है समीकरण बेस, और साथ ही साथ ये जो आपके आठ नौ चैप्टर है मैथ वाले मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए थे मोस्ट इंपॉर्टेंट करके, और सारे प्रश्न लगभग उन्हीं में से आपको मिल जाएंगे, तो उनको भी आप अच्छे से देख लेना भाई। यहाँ पे आपको पूछा गया है तीन एक्स माइनस वन बराबर चौदह आपको पूछा गया है। अब यहाँ पे पूछा गया है कि मैं बायां पक्ष कौन सा है। देखिए इस तरफ का तो हो गया हमारा दायां पक्ष और ये हो गया हमारा बायां पक्ष, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूँ बराबर वाली तो बायां पक्ष जो मेरा है वो चौदह जो अंक लिखा गया है वो है, तो यहाँ पे मेरा सीधा सीधा आंसर निकल के आता है चौदह। मान लीजिए कि आपको इस प्रकार का प्रश्न दे दिया जाए, उसको हल कराया जाए, तो इसको हल कैसे करेंगे आप? यहाँ पे आपको दिया गया है तीन एक्स माइनस वन बराबर चौदह आपको दिया गया है। तो मैंने आपको बताया था कि एक्स एक्स की जो भी संख्याएँ होती है उनको हम एक साइड में रखते हैं। यहाँ पे चौदह है, ये माइनस का जो वन है उधर के जाएगा तो ये प्लस का वन बन जाएगा। यहाँ पे हमारा हो जाएगा तीन एक्स और चौदह अरे कितना बन गया पंद्रह। अब एक्स का मान निकालना होगा तो तीन में अगर मैं पंद्रह का भाग दूंगा तो पाँच या पंद्रह पाँच बार जाएगा, तो एक्स का मान कितना आ रहा है मेरा पाँच आ रहा है, ठीक है। तो अगर आपका इसका हल भी पूछे तो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी बायां पक्ष आपका कितना हो गया फोर्टीन हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगला है वर्ग के प्रत्येक कोण का माप होता है। देखिए वर्ग आप बताइए है, वर्ग आपका इस प्रकार का बनता है। वर्ग का मतलब क्या होता है, जिसकी चारों भुजाएं, क्या चारों भुजाएं जो होती है वो क्या होती है भाई, समान होती है। इसको ले लो चाहे इसको ले लो, इसको ले लो, सब समान होती है। अब वर्ग का टोटल जो कोण होता है वो तीन सौ साठ डिग्री होता है, तो प्रत्येक कोण है वो नब्बे डिग्री का बन जाएगा आपका। कितना डिग्री का, नब्बे डिग्री का। तो यहाँ पे यही पूछा है प्रत्येक कोण कितने डिग्री का रहेगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है वो आपका सही आंसर रहेगा नब्बे डिग्री का। आगे देखिए यहाँ पे अगला है नौ की पूर्ण वर्ग संख्या है। देखिए नौ जो है उसकी वर्ग संख्या पूछी गई है, तो नहीं आता है तो बस नौ को नौ से गुणा करेंगे तो कितना आ गया भाई इक्यासी, तो इक्यासी मेरा सही आंसर है। वर्ग निकालना अच्छे से सीख लेना, सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न मैंने ऑलरेडी करवा दिए हैं, और वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, आप देख लेना। पीडीएफ फाइल आपको ऐप पे मिल जाएगी, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा।
ठीक है, ऐप हमारा इस प्रकार का रहेगा। लिंक मैंने ऑलरेडी आपको दे रखे हैं, कोई भी डाउट हो तो आप इस WhatsApp नंबर पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। आगे देखिए यहाँ पे अगला पूछा गया है, संख्या पाँच की घन होगी। देखिए मैंने कई बार ये ये प्रश्न तो मैंने ऑलरेडी जो प्रश्न आपको करवाए थे तब पूछा भी था कि आपको इसका आंसर देना है कमेंट करके, एक या दो विद्यार्थियों ने दी थी, आप देख सकते हैं बोर्ड में ये प्रश्न आ चुका है। तो यहाँ पे पाँच की घन, घन का मतलब क्या हो गया, उसी संख्या को तीन बार गुणा करना। अब पाँच को अगर मैं तीन बार गुणा करता हूँ तो मेरा क्या आता है भाई एक सौ पच्चीस, पचास पच्चीस आ गया पहले तो, फिर पच्चीस को पाँच से गुणा करूँगा तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस आ जाएगा मेरा। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा मेरा एक सौ पच्चीस, ठीक है, ये आपका सही आंसर हो गया। और यहाँ पे एक संख्या पूछी गई है कौन सी, छः सौ पच्चीस, तो छः सौ पच्चीस का वर्गमूल है वो आपको बताना पड़ेगा, जिसको भी आता है भाई कमेंट ज़रूर कर देना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य बराबर कहलाता है। देखिए अंकित मूल्य का मतलब क्या हो गया कि कोई भी चीज़ है, कोई चीज़ आप खरीद, कोई बुक आपने खरीदी उस पर अंकित मूल्य दे रखा है सौ रुपये, ठीक है, माइनस अब उसमें से विक्रय मूल्य, मतलब अंकित मूल्य तो सौ रुपये था लेकिन आपको दे दिया उसने नब्बे में भी दे दिया, भाई चल ठीक है सौ रुपये रेट है मैं नब्बे में दे रहा हूँ तेरे को, तो वो क्या कहलाएगा, तो वो जो आपको दस रुपये की छूट दी है वो कहलाता है बट्टा। क्या कहलाता है, बट्टा। आपको उसमें बट्टा दिया गया है, छूट दी गई है भाई, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे, या फिर इसको अपन ये भी मान सकते हैं, इसको मूलधन भी मान लेते हैं कई बार, तो इस प्रश्न में थोड़ा सा डाउट रहेगा, ठीक है, क्योंकि अंकित मूल्य तो सौ रुपये था और माइनस विक्रय मूल्य जो था आपका वो एक सौ दस भी हो सकता है, मान लीजिए नब्बे भी हो सकता है, तो या हो सकता है कि वो आपसे दस रुपये का बट्टा दे के ब्याज भी कमा सकता है, छूट भी दे सकता है, तो यहाँ पे इसमें थोड़ा सा डाउट रहेगा, बाकी आप इसको कमेंट कर देना। यहाँ पे देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है सेवन नंबर का, जो आपका सेकंड चैप्टर है रेखीय समीकरण वाला, एक पद वाले एक चर वाले समीकरण, उसमें से लिया गया है। यहाँ पे पूछा है कि एक पदीय बीजीय व्यंजक है, एक ही पद जिसमें हो। अब देखिए यहाँ पे इसमें दो पद है, एक्स और वाई है, इसमें भी एक्स और वाई है, इसमें एक्स वाई जेड है, लेकिन फोर एक्स में ओनली एक ही पद है, तो ये हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। फटाफट से साथियों सारे पेपर आ चुके हैं, सारे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करवा दूंगा। सबसे पहले मैंने मैथ को लिया है क्योंकि मैथ में विद्यार्थी थोड़ा खुद को कमज़ोर महसूस करते हैं और उसकी तैयारी भी थोड़ी डिफिकल्ट हो जाती है, क्योंकि और चीज़ें तो याद कर लेते हैं, इसको समझना पड़ता है, ठीक है। तो फटाफट आप कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ। यहाँ पे देखिए अगला है zero point zero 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 thirty five संख्या का मानक रूप क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे मानक रूप की अगर मैं बात करूँ तो देखिए आपने कोई भी संख्या लिखी जीरो पॉइंट, फिर आपने लगाया कितने जीरो, एक दो तीन चार जीरो, तो ठीक है, तो एक दो तीन चार जीरो और फिर आपने लिखा पैंतीस, तो बट्टे में आप क्या लगाएंगे भाई, जितने जी ये पॉइंट हटाना है मेरे को, तो कितने जी पॉइंट है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा दस की पावर छः में लिख दूंगा। क्या लिख दूंगा मैं, दस की पावर छः में इसको लिख सकता हूँ, क्योंकि दस की पावर छः बार ये मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। या इसको दस या फिर दस एक दो तीन चार पाँच छः छः जीरो इसके सामने लिखूंगा, बात एक ही है। अब यहाँ पूछा है कि संख्या का मानक रूप क्या होगा, तो यहाँ पे देखिए ये करने के बाद मेरा मानक रूप जो होगा वो होगा तीन पॉइंट पाँच। क्यों होगा? देखिए अभी अभी मैंने क्या बोला था आपको कि पैंतीस ऊपर आ गया, पॉइंट अपन ने हटा ही लिया था, और नीचे दस की पावर मैंने क्या लगाई थी, छः लगाई थी भाई, ठीक है। दोबारा काउंट कर लेता हूँ एक बार, छः थी या सात थी, एक दो तीन चार पाँच और छः, बिल्कुल छः है तो मैंने छः लगा लिया। अब देखिए यहाँ पे मैं एक जीरो अगर हटाता हूँ, सॉरी ये नहीं होगा, एक जीरो अगर मैं हटाता हूँ तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, डॉट लगा लूँगा, तो ये कितना बच गया भाई, पाँच बन गया। अब एक जीरो काट दी ना मैंने, अब मेरा क्या आ गया तीन पॉइंट पाँच गुणा दस की पावर माइनस पाँच, ठीक है। ये जहाँ पे आंसर है आपका वही सही आंसर है जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया है, ठीक है। बाय मिस्टेक मैंने ये बोल दिया था, तो यहाँ पे तीन पॉइंट पाँच इंटू टेन की पावर माइनस पाँच आपका सही आंसर रहेगा भाई, फटाफट देख लेना। अब देखिए अति लघुतात्मक प्रश्न आपके आ गए हैं यहाँ पे। यहाँ पे देखिए ये प्रश्न ऑलरेडी शायद हमने कर भी रखा होगा, नहीं करा तो फिर भी देख लेते हैं। देखिए पेपर जो होगा उसी में आपको लिखना पड़ेगा, इसी प्रकार का सेटअप आपको मिलेगा भाई। अब देखिए यहाँ पे दिया गया माइनस उन्नीस बटा उनतीस गुणा उनतीस बटा माइनस उन्नीस बराबर एक में गुणनफल के अंतर्गत उपयोग किए गए गुणधर्म का नाम लिखिए। तो यहाँ पे देखिए इसको मैंने काटा इससे, इसको काटा मैंने इससे, एक आ गया और बराबर में भी एक है, तो बिल्कुल यही बात है। लेकिन ये पूछ रहा है कि इसका जो गुणधर्म है, कौन सा नियम है वो आपने इसमें लगाया है, वो आपको यहाँ पे लिखना होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे भाई। अब देखिए यहाँ पे अगला है समीकरण आपको दिया गया है पाँच एक्स माइनस नौ बराबर पाँच एक्स प्लस तीन को हल करना है। बहुत अच्छे से मैंने दो तीन बार बताए हैं, जितने भी वीडियो करवाए हैं उनमें बता रखा है, अलग से मैंने समीकरण हल करवा रखे हैं। अभी भी अगर कोई गलत करता है तो भाई फिर तो आप परीक्षा में क्या करेंगे भाई। अब देखिए यहाँ पे जो पूछा गया है वो हमने यहाँ पे लिख लेते हैं पाँच एक्स है। अब देखिए मैंने कहा था कि एक्स की संख्या हमें एक साइड में रखनी होती है, तो यहाँ पे तीन एक्स जो उधर है वो इधर आएगा तो मेरा माइनस का तीन एक्स बन जाएगा, ठीक है। बराबर में उधर पाँच ऑलरेडी था, इधर का प्लस का जो पाँच है उधर जाके माइनस का नौ, सॉरी जो प्लस का नौ था उधर जाके माइनस का नौ बन जाएगा। अब पाँच एक्स में से तीन एक्स गए तो कितने बच गए भाई, दो एक्स बचे नहीं है बचे, बिल्कुल बचे हैं। अब यहाँ देखिए माइनस का नौ में से प्लस के पाँच जाएंगे तो कितने बचेंगे, माइनस के चार बच जाएंगे। नौ में से पाँच गए तो कितने बचे, चार, लेकिन बड़ी संख्या माइनस की है इसलिए हमने माइनस लगाया है, ये आप ध्यान रखना। अब देखिए यहाँ पे दो को मैं चार में भाग देता हूँ तो दो बार जाता है, तो एक्स का मान क्या आ गया, माइनस दो। तो ये आपका क्या आ गया, फाइनल आंसर आ गया। ऐसे कि ऐसे आपको एग्जाम में यहाँ पे करना है भाई, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक के घन के इकाई के अंक ज्ञात कीजिए। भाई देखिए घन के इकाई के अंक, देखिए मैंने ऑलरेडी बताया था कि इस प्रकार का प्रश्न आएगा आएगा आएगा, सारे प्रश्न उसी बेस पर डाले गए हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, इकाई का जो घन है, देखिए यहाँ पे एक है लास्ट में। अब मैं एक को कितनी बार गुणा करूँ, एक ही आएगा नहीं आएगा। एक को मैं किसी भी संख्या से गुणा करूँ एक ही आएगा। कैसे, देखिए फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने लिखा तीन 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 एक, ठीक है। इसका घन निकालना है तो घन निकालने के लिए मैं इसको तीन बार गुणा करूँगा। कहने का मतलब ये है, इसको एक बार गुणा किया तो एक ही आया, फिर से मैं दोबारा से इसको तीन तीन लिख के एक करूँगा तो एक ही आएगा। तो मतलब पहली जो संख्या है ये वाली, इसमें जो इकाई अंक है, क्या भाई, इकाई अंक, ठीक है, तो वो क्या आ जाएगा मेरा, एक आ जाएगा, ठीक है। तो पहले का आंसर आपको मिल गया।
दूसरा है तो दूसरा का आप देखेंगे, देखिए क्या कर रहा है, प्रत्येक के घन के प्रत्येक अंक बताना है, प्रत्येक के घन के इकाई अंक बताना है मतलब, ठीक है, वही बात है। अब इसको मैं इकाई अंक को मिला के चलूँ तो जीरो टू सेवन, ठीक है, फिर मैंने लिखा जीरो टू सेवन, मैंने इसको घन करना है, सात सात कितना हो गया उनचास, ठीक है, उनचास आ गया, हासिल की चार आ गई, सात दूनी चौदह, चौदह और चार कितने हो गए अट्ठारह, ठीक है। यानी कि अब आगे क्या आ रहा है उसको भूल जाइए आप, तो ये आ गया मेरा इकाई अंक, क्योंकि यहाँ तो मैं गुणा लगाऊंगा ना फिर करूँगा ना दोबारा, तो यहाँ पे इसको मैं हटा लेता हूँ एक बार, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, वापस से इसी संख्या को, एक मिनट, वापस से मैं इसी संख्या को गुणा करूँगा इस प्रकार से, ठीक है, क्योंकि एक बार जो वैल्यू आएगी उसमें नौ तो आएगा ही आएगा, क्योंकि यहाँ गुणा लगाएंगे। अब नौ सात कितना होता है तिरसठ, मतलब इकाई का अंक कितना आ गया भाई तीन, तिरसठ लिखूंगा तो तीन आएगा ना। तो यहाँ पे जो दूसरी संख्या आपको दी गई है इसमें जो इकाई अंक है, इसमें इकाई अंक है वो कितना है भाई तीन है। बस आपको इतना ही लिखना है, ज़्यादा फालतू में आपको लोड नहीं लेना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अगला है, भारती के पास पंद्रह पेन है तथा मीनाक्षी के पास पैंतालीस पेन है, तो दोनों जो पेन है दोनों के पेनों का अनुपात याद कीजिए। बहुत आसान, आराम से करेंगे। आप यहाँ पे लिखेंगे क्या, भारती, ठीक है, आपने भारती लिखा, भारती के बराबर कितने पेन है लिख लिया भाई। दूसरा है मीनाक्षी, मीनाक्षी लिखा, उसके बराबर कितने पेन है भाई पैंतालीस लिख लिया। काट दीजिए, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस, अनुपात जो आया है वो आया है एक बटा तीन, ठीक है, आराम से इसको कर लेना भाई। आगे देखिए फिर बड़े प्रश्न आ जाते हैं आपके लघुत्तरात्मक श्रेणी के, जिसमें सत्य सत्य पूछ रहे हैं आपसे। सबसे पहले यहाँ पे देखिए ए की पावर एम गुणा बी की पावर एम का मान है वो ए बी का एम होगा क्या, तो बिल्कुल ये बिल्कुल सही है। क्यों, देखिए यहाँ पे ए और बी है, इसकी पावर एम है, अगर मैं इनको अलग अलग करता हूँ तो एम तो दोनों के साथ है, तो मैं इसको ए एम भी लिख सकता हूँ और बी एम भी लिख सकता हूँ, यही यहाँ पे कह रहा है, तो ये बात बिल्कुल आपकी सत्य हो गई, ठीक है, सिद्ध कर दिया है। आगे देखिए यहाँ पे दस की पावर चौबीस के आधार का मान होता है, दस की पावर चौबीस में आधार का मान चौबीस है, तो ये बिल्कुल गलत है। जो आधार है वो नीचे वाला होता है, ये तो हमारी क्या होती है घात होती है भाई, ठीक है, क्या होती है घात। तो यहाँ पे आधार क्या है दस, लेकिन ये कह रहा है कि चौबीस, तो ये हमारा असत्य हो जाता है। पहला सत्य, दूसरा असत्य। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे माइनस पाँच की पावर माइनस चार गुणा माइनस पाँच की पावर माइनस दो का मान जो है वो ये होता है क्या, तो अभी देख लेते हैं हम। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि हमने कई बार ये प्रश्न देख रखे हैं कि आधार अगर समान है, देखिए यहाँ पे माइनस पाँच है और गुणा यहाँ पे भी माइनस पाँच है, यहाँ पे आपकी माइनस चार है और यहाँ पे माइनस दो है, यहाँ पे जो घातें लग रही है उसके बीच में जो ये आधार है माइनस का पाँच, ये दोनों में समान है। तो आधार जब समान होता है तो घातें क्या होती है, जुड़ जाती है, क्या होती है, जुड़ जाती है। आराम अच्छे से सुनना इसको। तो यहाँ पे ये, ये तो ऐसे कैसे रहेगा, मैंने बोला कि आधार समान है तो घातें जुड़ जाएगी, तो माइनस का चार और माइनस की दो, दो घातें हैं तो कितने बन गए माइनस के छः, और यहाँ पे माइनस का छः लगा रखा है इसने, ये लिख रखा है और यही हमने लिखा है। <clears throat> और ये पूछ रहा है कि ये बात सही है क्या, तो बिल्कुल ये बात हमारी सत्य हो जाती है।
अगला देखिए यहाँ पे दो की पावर पाँच भाग आपको दो की पावर माइनस छः है, उसका मान दो की पावर ग्यारह होता है क्या, तो देख लेते हैं। दो की पावर पाँच जो दिया गया है तो बिल्कुल दो की पावर पाँच आपको लिख लेना है। डिवाइड में बोला है कि दो की पावर माइनस छः ये बोला है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये दो की पावर माइनस छः है, ये अगर ऊपर आएगी तो इसमें छः है वो जुड़ेगा नहीं जुड़ेगा, क्योंकि यहाँ से माइनस हटाना है मेरे को, माइनस हटाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो दो की पावर ग्यारह बन गया पाँच और छः ग्यारह, ठीक है, क्योंकि आधार वही बात है, समान हो गई, गुणा में आ गई अभी, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल सत्य हो जाती है, तो ये कर लेना भाई, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे यही आपको इंग्लिश में दिए गए हैं, तो इंग्लिश में भी आप कर लेना भाई। अब देखिए यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक, रिक्त स्थान जो आपको दिए गए इंग्लिश और हिंदी दोनों में है, जिसको जैसा लगे पढ़ लेना भाई। यहाँ पे आपको पूछा गया है कि आयत का प्रत्येक कोण होता है, तो आयत का प्रत्येक कोण है वो होता है समकोण। देखिए ये आयत का कोण है, ये आयत हो गया मेरा। समकोण का मतलब इसका प्रत्येक कोण है वो नब्बे डिग्री का होता है। क्या होता है भाई, नब्बे डिग्री का, इसलिए इसको समकोण अपन बोलते हैं। तो पहले का हो गया समकोण। उत्तल बहुभुज के विकर्णों का कोई भी भाग डैश डैश में नहीं होता है। तो उत्तल बहुभुज के विकर्णों का कोई भी भाग है वो बहिर्भाग या अंतर्भाग, तो यहाँ पे देखिए बहुभुज है, कोई भी उत्तल है उसके बहुभुज इस प्रकार से बने हुए हैं, मान लीजिए कि इस प्रकार से, ठीक है, ये बहुभुज बना लिया मैंने। अभी क्या हो रहा है, इसके विकर्णों का कोई भी भाग, ये विकर्ण मैंने बना दिए इस प्रकार से, अलग अलग विकर्ण इसमें डाल दिए गए हैं इस प्रकार से, ठीक है। तो बहिर्भाग या अंतर्भाग नहीं होता है, तो बहिर्भाग नहीं होता, बाहर नहीं होता वो, ठीक है, अंदर ही होता है, ठीक है, इस प्रकार से हो सकता है। बाकी कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर देना अपने हिसाब से। आगे देखिए पंचभुज के सभी अंतकोणों का योग होता है। देखिए पंचभुज है, पंचभुज हो, ठीक है, या फिर षडभुज हो, चाहे दसभुज हो, चाहे कोई भी हो, कोई भी जो एक भुजाओं वाली संख्याएं होती है, इस प्रकार से मैं बात करूँ, ये मैंने मान लो पंचभुज बना लिया, ठीक है, ए बी सी डी और ई, पाँच हो गए। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि इसके अंतकोण जो है, ये अंतकोण जो है उसका मान क्या होगा। तो दोस्तों अंतकोण हो चाहे बाह्य कोण हो, इनका मान है वो हमेशा 360 डिग्री ही होता है, ठीक है। तो आप ध्यान रख लेना, बाह्य कोण भी आपको पूछा जाएगा, एक प्रश्न आएगा कि कोई भी है उसकी जो भुजाओं की संख्या है वो पंद्रह है, तो उसमें कितनी भुजाएँ होंगी, इस प्रकार का जो कोण है वो साठ का है, ये मैंने करवाए थे, तो आप ध्यान रखना इसका तीन सौ साठ ही होता है। आगे देखिए समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को क्या करते हैं भाई, समांतर चतुर्भुज है, इस प्रकार का समांतर चतुर्भुज है आपका, ठीक है। दोबारा से बना देता हूँ, ये आपका समांतर चतुर्भुज मान के चलेंगे अपन, ठीक है। अब ये कह रहा है कि यहाँ पे इसके जो विकर्ण है, ये विकर्ण और ये विकर्ण, तो क्या होते हैं, लंबवत होते हैं या समद्विभाजित होते हैं। तो ये दोस्तों इसको अपन क्या करते हैं कि समद्विभाजित कर रहा है, ये दो भागों में बांट रहा है, एक त्रिभुज ये बन गया, एक त्रिभुज ये बन गया, तो इसको दो बराबर भागों में बांटता है ये, ठीक है। तो इसको अपन समद्विभाजित बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे खंड ए और खंड ब को मिलान करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये कुछ वैल्यू आपको दी गई है, माइनस छः आर पी उना सात आर, तो अगर सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस पी आर हो जाएगा मेरा। तो ये मैंने इससे भी मिलान कर लिया, ठीक है। सीधा सीधा हल करना है, टू पी और आठ क्यू आपको दिया गया तो आठ दूनी सोलह पी क्यू, सोलह पी क्यू ये रहा भाई। इसके बाद देखिए तीन पी माइनस चार और माइनस आठ पी क्यू है, तो तीन चौक बारह, आठ चौक बत और आठ दिया चौबीस, तो ये वाला हो गया आपका बीस पी स्क्वायर का मान आपका हो जाएगा, जिसको टुकड़ों में जो ये कर रखा है लास्ट का, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार का आपको पूरा आंसर हो गया इसका। आगे देखते हैं, एक अच्छी प्रकार से फेंकी हुई बावन पत्तों की गड्डी में से एक पत्ता जो ताश है यादृच्छिक रूप से निकाला जाता है तो ज्ञात कीजिए, प्रायिकता आपको ज्ञात करनी है। तो देखिए बावन पत्ते हैं टोटल, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है कि अच्छी प्रकार से पत्तों की एक गड्डी में से एक पत्ता, एक पत्ता हमें निकालना है कोई भी, ठीक है। अब एक पत्ता जो है वो कोई सा भी हो सकता है, इसकी भी चार संभावनाएं हैं, क्योंकि आपने पढ़ा है कि देखा होगा कि प्रत्येक जो पत्ता होता है उसके चार होते हैं, इक्का हो वो भी चार होता है, सीढ़ी का, बेगम का, रुखम का, ठीक है, इस प्रकार से ईंट का। तो उस प्रकार से आपको इसको हल करना है। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, एक काला बादशाह प्राप्त होने की प्रायिकता। देखिए यहाँ पे कह रहा है एक काला बादशाह, काला बादशाह तो काला बादशाह भाई साहब यहाँ पे काला स्पष्ट नहीं किया है, तो काला आपका देखिए चिड़ी की जो होती है वो काली होती है, जो हुक्म होता है हुक्म वो भी काला होता है, बाकी पान और ईंट के लाल होते हैं। तो यहाँ पे एक में चार होते हैं तो टोटल कितने हो गए आठ, आठ बटा तेरह आपका आंसर, सॉरी बावन है वो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। लाल रंग का पत्ता प्राप्त करने की प्रायिकता, अब लाल रंग का पत्ता तो देखिए तेरह और तेरह छब्बीस मेरे हो गए लाल रंग के, ठीक है, और यहाँ पे हो गया बावन, छब्बीस से कम छब्बीस, छब्बीस दूना बावन, एक बटा दो इसका आंसर आ जाएगा लाल वाले का, ठीक है। इक्का प्राप्त करने की प्रायिकता, तो देखिए इक्के एक में चार है तो टोटल कितने हो गए, चार चार बनते हैं सब, चार चौक सोलह हो गए, तो सोलह बटा मेरा क्या हो गया बावन, काटेंगे आप इसको तो आठ आ गया, छब्बीस आ गया, फिर काटा चार आ गया और तेरह आ गया, तो तेरह बटा चार आंसर आ जाएगा भाई। लाल रंग की बेगम प्राप्त करने की प्रायिकता, देखिए बेगम पूछा गया है यहाँ पे, वो भी लाल रंग की, ठीक है, वही हो गया चार सौ सोलह हो गया, ठीक है, क्योंकि बेगम है वो सब में चार होती है और चार चार पत्ते होते हैं सबके, तो वही अभी वाला आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आगे के जो प्रश्न है, अभाज्य गुणनखंड विधि से नौ छः जीरो चार का वर्गमूल आपको ज्ञात करना है। ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है कैसे करेंगे आप, नाइन सिक्स जीरो फोर इसका अभाज्य गुणनखंड निकालना है, दो से भाग देना है भाई, तो दो से भाग दिया आपने, दो चौको आठ, एक बच गया, दो अंटे सोलह, जीरो को जीरो छोड़ देंगे, दो दूनी चार, ठीक है, ऐसे करना है आपको। फिर आप ऐसे करेंगे, इस प्रकार से जो विधि होगी उससे आपको हल करना है, ठीक है। किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन कोणों का अनुपात आपको दिया गया है, समांतर चतुर्भुज के सभी कोणों की माप आपको ज्ञात करनी है। ये प्रश्न मैं आपके लिए रिमाइंडिंग छोड़ रहा हूँ, आप इसको करेंगे भाई, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे अगले प्रश्न है कि बारह हज़ार रुपये का दो वर्ष के लिए दस परसेंट वार्षिक दर से साधारण ब्याज एवं चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर है वो ज्ञात करना है, जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित है। वार्षिक का मतलब ब्याज एक साल के रूप में लिया जा रहा है। अब मैंने ये भी आपको बता रखे थे, देखिए साधारण ब्याज का जो फॉर्मूला है वो क्या होता है हमारा, मूलधन गुणा दर गुणा समय, ये तो आपको सूत्र आना चाहिए, बटा सौ। ये तो हो गया साधारण ब्याज का। तो सबसे पहले हम साधारण ब्याज निकालेंगे क्योंकि दोनों का अंतर आपको पूछ रहा है। तो हमने निकाला यहाँ पे बारह हज़ार गुणा दो गुणा दस बटे में सौ, दो जीरो से दो जीरो हमने काट ली। अब देखिए यहाँ पे दस दूना कितना हो गया, ये तो हो गया बीस और ये हो गया एक सौ बीस, तो बारह दूना चौबीस, ठीक है, बारह दूना चौबीस और दो जीरो लगा ली चौबीस सौ, मतलब बारह हज़ार में चौबीस सौ और जोड़ना है तो कितना हो गया भाई चौदह हज़ार और चार सौ, ठीक है, चौदह हज़ार चार सौ रुपये तो मेरा हो गया साधारण ब्याज, ठीक है, चौदह हज़ार चार सौ। अब कह रहा है चक्रवृद्धि ब्याज, तो चक्रवृद्धि ब्याज के लिए हमने क्या किया था, पी हमारा फॉर्मूला क्या था, पी वन प्लस आर बटा सौ की पावर टी या एन, टी का मतलब क्या होता है समय। तो इस प्रकार से अब इसको करेंगे अपन, तो इस प्रकार से करने के लिए मैं क्या करूँगा, मूलधन मेरा क्या है बारह हज़ार, ठीक है, ब्रैकेट में मैंने क्या किया वन और आर कितनी है मेरी दो बटे में सौ, तो ये कितने बन गया एक सौ दो, एक सौ दो बटा सौ। समय कितना है मेरा, सॉरी दर, वार्षिक दर दस है भाई, यहाँ पे दस थी भाई, एक सौ दस आएगा, ठीक है, सॉरी यहाँ पे एक सौ दस, एक सौ दस बटा सौ। अब दो बार है तो हमको इसको क्या करेंगे दो बार, एक बार ये ध्यान रखना आप, चौदह हज़ार चार सौ तो साधारण ब्याज था, इसको अपन अलग रखेंगे। ये मेरा आ गया था भाई कितना बारह हज़ार, तो इधर रह गया था मेरा, गुणा में क्या था एक सौ दस बटा सौ गुणा एक सौ दस बटा सौ, ठीक है, इस प्रकार से आ गया। अब मेरे को देखिए सौ है तो दो जीरो से मैंने काट दी, फिर सौ है तो एक दो, एक और दो, दो जीरो काट दी मैंने, ग्यारह ग्यारह कितने होते हैं एक सौ इक्कीस, एक जीरो ऐसे कैसे उसको रहने दीजिए। अब इसको बारह से गुणा कर लीजिए, बारह एकम बारह का कितना हो गया दो, हासिल की एक लग गई मेरी, बारह दूना चौबीस और एक पच्चीस, हासिल की दो लग गई, बारह एकम बारह और दो चौदह, ठीक है, चौदह पचास और जीरो एक था, मतलब चौदह हज़ार पाँच सौ पचास, ठीक है। ये तो आ गया मेरा चक्रवृद्धि ब्याज। साधारण ब्याज क्या था मेरा चौदह हज़ार चार सौ रुपये। तो अंतर पूछा है इनका, तो अंतर हम बता देंगे अब चौदह हज़ार पाँच सौ और बीस रुपये, ठीक है, पाँच सौ बीस ही थे ना, और ये तो हो गया, और चौदह हज़ार चार सौ रुपये ये उसका था। ये तो था हमारा साधारण ब्याज और ये था हमारा चक्रवृद्धि ब्याज, दोनों का अंतर निकालेंगे जीरो दो एक, ठीक है, तो एक सौ बीस रुपये का अंतर इसमें आ रहा है, ठीक है, इस प्रकार से निकालना है। देखिए एक किसान की पशुशाला में बीस पशुओं के लिए छः दिन का पर्याप्त भोजन है। यदि एक पशुपाला में दस पशु और आ जाए तो ये भोजन कितने दिन तक पर्याप्त रहेगा। तो इस प्रकार के प्रश्नों को भी आपको करना है। देखिए एक किसान की पशुशाला में बीस पशुओं के लिए, जो बीस पशु है उनके लिए छः दिन का भोजन है वो पर्याप्त है, ठीक है, बिल्कुल, मतलब वो आराम से खा सकते हैं इतना है। अब ये कह रहा है कि उसमें दस पशु और आ जाए, मतलब अब हो गए तीस, यहाँ पे कितना हो गया बीस की एक सौ बीस बन गया मेरा, और तीस के करूँगा तो कितना हो गया ये तीन छिक्की अट्ठारह, एक सौ अस्सी हो गया, ठीक है। मतलब ये बढ़ गया, पहले एक सौ बीस दिन के हिसाब से था, अब एक सौ अस्सी हो गया, ठीक है। तो इसको अलग अलग आपको करना पड़ेगा। ये हो गया बीस गुणा छः इंटू एक बराबर दस गुणा एक्स बटा एक, इस प्रकार से रहेगा, ठीक है। तो हमें निकालना है इसका आंसर, तो जीरो से जीरो हमने काटा, छः दूनी बारह, ठीक है, बराबर एक्स का मान आ गया बारह, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि यह भोजन कितने दिन तक पर्याप्त रहेगा, पहले जो बीस दिन के लिए था वो अब कितने दिन के लिए रहेगा, बारह दिन के लिए रहेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे समीकरण जो है उसको हल करना है और उत्तर की जांच करना है, ठीक है। तो ये थोड़े बड़े प्रश्न आ गए, समझना आना थोड़ा सा कठिन हो जाएगा, बाकी इसको आप करना भाई, ठीक है। ये प्रश्न आप देख लेना बड़े वाले। यहाँ पे देखिए पाई चार्ट वाले जो प्रश्न है वो आप देख लेना, ठीक है। ये पाई चार्ट ही पूछ रहा है ना, हाँ, आंकड़ों को पाई चार्ट पे दर्शाना है, ठीक है। तो पाई चार्ट जो होता है वो गोला होता है इस प्रकार का, ठीक है, पाई चार्ट इसको बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पे इसमें आपको कर लेना है, या फिर आप यहाँ पे जो ग्राफ विधि है वो भी बना लेना भाई, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे निबंधात्मक प्रश्न आपके आ जाते हैं, इनको आपको हल करना है, ठीक है। ये इनको आपको हल करना है, गुणनखंड कीजिए इनके, तो गुणनखंड आप आसानी से कर पाएंगे, ऑलरेडी मैंने करवा रखे हैं सारे, इंपॉर्टेंट आपको मिल जाएंगे करे हुए। बाकी इनको आपको देख लेना है, ये सारे प्रश्न आपको करना है। और एक घनाकार डिब्बे का आयतन अठारह सौ घन सेंटीमीटर, तो उसकी लंबाई और चौड़ाई क्रमशः चालीस तीस सेंटीमीटर, डिब्बे की ऊंचाई आपको ज्ञात करनी है। और यहाँ पे देखिए दूसरा है जो आयत के बेस पे दिया गया है, चौड़ाई अनुदेशित बीस सेंटीमीटर, त्रिज्या और बेलन के बेलन का आयतन आपको ज्ञात करना है। ये फॉर्मूले आपको याद करना है, ये प्रश्न आपको करने हैं भाई, ठीक है। और पूरा पेपर है वो मैंने ऑलरेडी ऐप पे अपलोड कर दिया है, वहाँ पे जाइए और डाउनलोड कर लेना भाई, ये सब कर लेना भाई आप। आरेख क्या होता है, और यदि एक वर्ग की भुजा सात सेंटीमीटर है तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा, तो क्षेत्रफल क्या होता है भाई, भुजा स्क्वायर, मतलब सातों सातों गुणा चार आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ ये साधारण क्वेश्चन आपके यहाँ पे कर लेना है आपको, ठीक है। यदि एक वर्ग की भुजा चार सेंटीमीटर है तो वर्ग का परिमाप क्या होगा, तो वर्ग का परिमाप क्या होता है, चार गुणा भुजा, ठीक है। तो चार है तो चार गुणा चार वो सोलह हो आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको कर लेनी है। ये देखिए यहाँ पे पाई चार्ट के लिए यहाँ पे आपको ये ग्राफ भी दिया गया है, ठीक है, इस पर आप बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा। कुछ प्रश्न बड़े वाले हमने रिमाइंडिंग छोड़े हैं क्योंकि उनको समझाना थोड़ा डिफिकल्ट हो गया, बड़े रह के इतनी छोटी सी स्क्रीन पे मैं समझा नहीं पाऊँगा, ठीक है। बाकी आपको पता लग गया आपको क्या क्या पढ़ना है, ये पढ़ लेना, इन्हीं में से आपका बोर्ड पेपर आने वाला है। बाकी इसके बाद इंग्लिश का पेपर लाने वाला हूँ जल्दी, वो आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।